हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो में हम ये जानेंगे बाइनेंस we to पे लिमिट ऑर्डर कैसे लगाते हैं। तो मैंने मार्केट ऑर्डर की वीडियो बना दी है और टेस्टनेट की एपीआई कैसे कनेक्ट करते हैं वो भी बना दिया है। तो आप टेस्टनेट या Binance Futures के साथ, रियल फ्यूचर के साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और एक पूरी प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसके अंदर सभी ऑर्डर के बारे में बताया। आपको जिस ऑर्डर में दिक्कत हो रही है उस ऑर्डर के बारे में आप जान के वहाँ पर समझ सकते हैं। अभी के लिए मैं लिमिट ऑर्डर की बात कर रहा हूँ। तो हम सेंटेक्स पेज पे चलेंगे, सेंटेक्स पे राइट क्लिक करेंगे, ओपन कर लेंगे और ये सेंटेक्स पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको बाइनेंस सेंटेक्स मिलेगा, एक बाइनेंस वी टू मिलेगा। ये अपग्रेड, अपग्रेड वर्जन है जो मैंने ऐड करा है। आपको क्या करना है, बाइनेंस पे जाना है, वन वे मोड सेलेक्ट कर लेना है। ये है लिमिट ऑर्डर। लिमिट ऑर्डर में काम करने का तरीका बता रहा हूँ। अब आपको यहाँ B T C, U S D T ये स्लैश के दा-, साथ डालना है सिंबल, जो आपके दो पेयर होते हैं उन दोनों के बीच में स्लैश डालना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपको यहाँ क्वांटिटी डालनी है, मैं जीरो पॉइंट जीरो वन डाल देता हूँ, जीरो पॉइंट जीरो वन डाल देता हूँ। आप चाहो तो दस परसेंट बीस परसेंट भी कर सकते हो। सपोज मानो मुझे दस परसेंट ऑर्डर लगाना है अपने अमाउंट का, तो दस परसेंट सेलेक्ट करके टेन टाइप करके और मैं परसेंटेज पे सेलेक्ट करूँगा तो ये ऑर्डर मेरा परसेंटेज में कैलकुलेट होके जाएगा। बट अभी के लिए मैं आपको वैल्यू में दिखा रहा हूँ जीरो पॉइंट जीरो वन। और उसके बाद मैं बाय सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन पूछा जा रहा है एल टी पी। लोग यहीं पर कंफ्यूज होते हैं कि ये एल टी पी है क्या। तो ये एल टी पी ये है, सपोज मानो जब आपका अलर्ट ट्रिगर होता है, तो जब अलर्ट आपका ट्रिगर हुआ उस टाइम का प्राइस सपोज मानो बीस हज़ार डॉलर चल रहा था और आपको जो बिड लगानी है बाय साइड की वो लगानी है उन्नीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे। तो आप यहाँ पर पाँच सौ डॉलर टाइप करोगे तो ऑटोमेटिक बाय साइड में माइनस में बिड लगाएगा आपकी और सेल साइड में प्लस में लगाएगा। आप चाहो तो यहाँ पर पाँच परसेंट टाइप करके, फाइव टाइप करके परसेंटेज भी सिलेक्ट कर सकते हो कि भाई करंट प्राइस से पाँच परसेंट नीचे मेरी बिड लग जाए। दोनों ऑप्शन मैं आपको परसेंटेज के बाद में दिखाऊंगा। अभी मैं वैल्यू डाल देता हूँ पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ डॉलर डाल दिया। ये सेलेक्ट करा, कॉपी करा। कॉपी करने के बाद मैं जाऊंगा tradingview पे और यहाँ पर आप अपने इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। मैंने पहले से एक अलर्ट बना रखा है हॉरिजॉन्टल लाइन पे, आपके लिए मैं दोबारा बना देता हूँ जिससे आपको आइडिया लग जाए। तो मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और ये मेरी कंडीशन बन गई हॉरिजॉन्टल लाइन की। इधर नाम दे देता हूँ लिमिट ऑर्डर और यहाँ पर मैं इस सेंटेक्स को डाल देता हूँ और क्रिएट कर देता हूँ। तो क्रिएट करने के बाद ये अलर्ट्स मेरा राइट साइड में आ गया और अगर हम इधर जाएंगे तो आपको यहाँ ओपन ऑर्डर के अंदर, क्योंकि लिमिट ऑर्डर ओपन ऑर्डर में शो होता है, तो ओपन ऑर्डर के अंदर अभी आपको जीरो शो हो रहा है। जैसे ही मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ, आप प्राइस यहाँ पर एक बार देख लीजिए जो करंट प्राइस चल रहा है, और ये बाइनेंस टेस्ट नेट है, आपको सेम चीज़ ऐसे ही बाइनेंस रियल पे करनी है। तो अभी के लिए हम जैसे ही मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ, लाइन को लेके आया और कैंडल के ऊपर रखा मैंने, अलर्ट्स आएगा राइट में, ये अलर्ट्स आया और मैं बाइनेंस टेस्टनेट पे जाता हूँ तो यहाँ पर ये ऑर्डर आ जाएगा। तो वेट करते हैं कि ऑर्डर क्यों नहीं आया।
तो ऑर्डर अभी आया नहीं है, एक बार हम सेंटेक्स चेक कर लेते हैं कि हमने कुछ, हाँ हमने एक गलती कर दी कि हमने यहाँ 500% कर दिया। बाय मिस्टेक बताते बताते मेरे से परसेंटेज सेलेक्ट हो गया था, मैं इसे हटा देता हूँ और फिर कॉपी कर देता हूँ, क्योंकि मार्केट प्राइस से 500% नीचे थोड़ी ले लेंगे हम, 5% 10% 90% डालते तो चलता, अंडर 100% डालते तो चलता। तो ये गलती से परसेंटेज हो गया था, मैं कॉपी कर लेता हूँ और दोबारा से इस सेंटेक्स को मॉडिफाई करता हूँ। तो ये बताते बताते एक मिस्टेक हो गई थी जिसकी वजह से ये ऑर्डर नहीं लगा। दोबारा से मैं ट्रिगर करता हूँ और ट्रिगर करने के बाद यहाँ अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया, अब चेक करते हैं, ये देखो 1 हो गया। तो ये देखो मार्केट प्राइस जो चल रहा था, मार्केट प्राइस लमसम इतना चल रहा था, इससे इनने 500 डॉलर नीचे मेरी बिड लगा दी। इस तरीके से आप बाय सेल के ऑर्डर लगा सकते हो। एक ऑर्डर मैं आपको और दिखा देता हूँ परसेंटेज में, जैसे मैंने आपको बताया था, जैसे अब हम यहाँ क्वांटिटी ले लेते हैं 10% और यहाँ परसेंटेज का मार्क सेलेक्ट कर देते हैं और अमाउंट ले लेते हैं 5% कि भाई मार्केट रेट से 5% नीचे मेरी बिड लगे। दोनों चीज़ें सेलेक्ट कर ली और फिर से हमने सेंटेक्स को दोबारा से मॉडिफाई करा tradingview पे, tradingview पे गए, अलर्ट्स को मॉडिफाई करा और ये सेव कर दिया। सेव करने के बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे, पहली जो मेरी, अ, पहला जो अमाउंट लगा था वो यूज़ हुआ था 0.01। अभी हमने अपने अमाउंट का 10% यूज़ करने के लिए बोला और देखते हैं 10% कैसे होता है। तो हम जैसे ही इसे ट्रिगर करेंगे, अगर देखोगे राइट साइड में अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया और यहाँ पर ये ऑर्डर लग गया। तो अगर देखोगे तो 10% इतना अमाउंट बनता है मेरा, तो 10% मेरा इतना अमाउंट पे बिड लगी है और इस प्राइस पे लगी है, तो मार्केट प्राइस से 5% नीचे इनने बिड लगा दी। आई होप आपको पता चल गया होगा लिमिट ऑर्डर कैसे लगाते हैं। फिर भी आपको अगर कोई दिक्कत होती है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। Thank you for watching this video and bye.